हेलो दोस्तों दोस्तों आपका job updates and placement preparation channel में स्वागत है। दोस्तों आज हम डिस्कशन करने वाले हैं Infosys Interview Experience के बारे में। तो देखिए दोस्तों आज आज हम Infosys Interview के क्वेश्चन भी देखेंगे, रिजल्ट के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, मेरा जो एक दोस्त है अजीत नाम है उनका, वो उन्होंने 6 September 2021 को इंटरव्यू कंप्लीट किया था। उनका इंटरव्यू का टाइम था 11:40 से लेके 11:59 तक। वो आगे कहते हैं but it rescheduled to ten o'clock. Means देखिए दोस्तों, पर उनका जो इंटरव्यू है वो के टेन ओ क्लॉक को ही आ चुका था। तो देखिए दोस्तों, वो आगे कहते हैं I join the meeting sharp at a ten o'clock but waited for twenty five minutes more in the meeting to make me join by interviewer. देखिए दोस्तों, अगर आपका भी अभी भी इंटरव्यू शेड्यूल नहीं हुआ है और आप शेड्यूलिंग के लिए वेट कर रहे हैं तो दोस्तों आपका इंटरव्यू शेड्यूलिंग हो जाएगा। और जब आपका इंटरव्यू होगा मीन्स जिस वक्त पे होगा आपको टाइम से पहले ही लॉगिन करके रखना होगा और आपको वेट करना होगा। कभी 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 क्या हो जाता है कि आपको बहुत वेट करना पड़ता है, बट आपको लीव नहीं करना है, आपको वेट करते रहना है, आपको फिर इंटरव्यू ज्वाइन कर लेगा। देखिए मेरा जो ये दोस्त है अजीत जी, उन्होंने भी 25 मिनट तक वेट कर लिया था। वो आगे कहते हैं along with me there are more 12 members in the interviewer meeting. After that he put all of us in a lobby and join one by one and done my interview. देखिए दोस्तों, एंड देन उनका इंटरव्यू कंप्लीट हुआ 10 मिनट्स में। तो चलिए वो देखते हैं उनको कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो उनको सेल्फ इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट के अलावा डायरेक्टली उनको फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि व्हाट टेक्नोलॉजीज यू नो. तो अगर दोस्तों आपको भी ये क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको टेक्नोलॉजी के बारे में पढ़ के रखना है और एक ऐसी टेक्नोलॉजी प्रिपेयर करके रख लीजिए। मीन्स आपको उसका बेसिक मालूम होना चाहिए, उसका एडवांटेज मालूम होना चाहिए, डिसएडवांटेजेस मालूम होनी चाहिए, आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए उस टेक्नोलॉजी के बारे में। देन दोस्तों देखिए उनको नेक्स्ट क्वेश्चन प्रोजेक्ट के बारे में पूछा। उनको पूछा have you done any project. Then उन्होंने फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट बताया होगा। देन दोस्तों उनको थर्ड क्वेश्चन पूछा गया 3 और 4 questions from project and machine learning. देखिए दोस्तों यहाँ पे उनको हमें ध्यान आता है कि उनका प्रोजेक्ट मशीन लर्निंग से रिलेटेड था, इसलिए उनको 3 तो 4 क्वेश्चन पूछे गए जो कि प्रोजेक्ट बेस्ड थे एंड उनको मशीन लर्निंग के बारे में भी पूछा। दोस्तों अगर आप न्यू टेक्नोलॉजीज कहेंगे एआई या फिर मशीन लर्निंग या फिर क्लाउड कंप्यूटिंग, तो दोस्तों आपको उसके टाइप्स भी पूछ सकते हैं, एडवांटेजेस भी पूछ सकते हैं। देन दोस्तों यहाँ पे उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया do you R D B M S. देखिए दोस्तों relational database management system and database management system बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है for any basic interview preparation. आपको डी बी एम एस का बेसिक मालूम होना चाहिए, आपको उप्स कंसेप्ट मालूम होनी चाहिए। देन दोस्तों उनको D B M means relational database management के अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया what is D M L commands.
दोस्तों आपको D D L and D M L commands रट लेने हैं। अभी अगर अभी अगर आपका इंटरव्यू कंप्लीट नहीं हुआ है तो अभी एक साइड में D D L and D M L command लिख लीजिए और उनका हाउ टू यूज़ करते कौन कौन से करते हैं वो भी लिख लीजिए। मीन्स क्रिए हम सिलेक्ट क्यूरी कैसे लिखते हैं, डिलीट क्यूरी कैसे लिखते हैं, ये सब लिख लीजिए। देन दोस्तों उनको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, do you have any laptop. दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही पॉजिटिव वाइब स्प्रेड करता है। देन दोस्तों वो आगे कहते हैं and finish the interview, it took me around 6 to 7 minutes and for interview and now I am waiting for the mail from Infosys. Thank you. दोस्तों अगर आपका भी इंटरव्यू कंप्लीट हो और आप वेट कर रहे हैं तो please comment here. Thank you for watching. Please subscribe my channel.